अजय कोठियाल पहुँचे टनकपूर आज आमादवी पार्टी के उत्राखंट से मुख्यमंत्री के दावेदार करनल अजय कोठियाल आज चमपावत जनपद के टनकपूर नगर पहुँचे इस मौके पर आप करेकरताओं ने करनल का जोरदार स्वागत किया करनल कोठियाल ने चमपावत के सीमांत शेत्री टनकपूर पहुँच पहले रोड शो किया जिसमें बड़ी संख्या में आप कारेकरताओं ने शिर्कत की रोड शो के बाद तुलसी राम चुराहे पर जनसभा को संबोधित करते वे उत्राखंड में आमादी पार्टी की बड़ी जीत का दावा किया साथी प्रदेश की दूरदाशा के लिए पूर्व की एवं वर्तमान सरकारों पर जमकर निशाना साधा साथी पार्टी कार्याले पहुँचकर सेवार निर्वित सैनिको के साथ समवाद किया वे उनकी समस्याओं को सुना करनल कोठियाल ने कहा कि पहले उत्राखंड में दो ही पार्टी होती थी कॉंग्रेस भाजबा जनता को काफी समय से कोई नई विकल्प का इंतजार था आमादी पार्टी नई विकल्प के साथ उत्राखंड की जनता के लिए आई है वही उन्होंने कैदारनात पुनहे निर्मान की उपलबदी को भी गिनाया साथी विधानसभा प्रभारी मदन सिंग महर की साफ छवी की तारीफ करते हुए कहा कि यहां की जनता से मुझे जो प्यार सम्मान मिला है उसे देख कर लगता है कि आगामी चुनाव में आमादी पार्टी की सीट यहां से शत परतीशत निकलेगी देखो क्या है कि आमादी पार्टी पहले तो यहां पर दोई पार्टी हो जी थी बीजेपी और कॉंग्रेट तो जनता के पास में कोई विकल्प दसानी अपना जो अधिकार है अर इंसान चाहता है कि यूज करें तो बारी बारी से कॉंग्रेस बीजेपी और चुरू में इंटरिम एक सरकार रही है तो जनता तो हमेशा देख रही है कि कैसे यहां पर कोई एक नया भी कल्प आए चुँकि उत्राखंड के बहुत सारे लोग आज दिल्ली में है और क्यूंकि आज ट्राटफेरेंस्टी का जमाना है आज यह जो कोई भी जानकारी है वो सबको एक्दम से मिल जाती है तो जनता तो जरूर देख रही थी कि आम आदनी पार्टी अगर उत्राखंड में आती ह तो वागी में जिसको बोलते हैं उत्राखंड के सुलकते सवाल जो कि हमारी इच्छा है थी कि आम आदनी पार्टी जो उत्राखंड जब अलग हो तो वो सारी जनता के लिए पूरा करेंगे आज हम जनता के बीच में जा रहे हैं जनता पहले तो बीजेपी और कॉंगरेस को अस्तित्व ही खताम होते जा रहा है हम आदनी पार्टी एक पार्टी है सब्सक्राखंड तो हम अपनी बात करें अगर हमारे कोई देखे कोई मना नहीं कर सकता है कि यह नहीं बोल सकता कि हमने यूस फांडेशन नहीं बनाया है